Good morning students and welcome back in our English classes, that is Poonia English classes. एक बार फिर स्वागत है। इससे पहले की क्लास के अंदर हमने किया था पार्ट्स ऑफ स्पीच, यानी कि एक सेंटेंस है, उस सेंटेंस में कौन-कौन से एलिमेंट्स होते हैं, उनकी मैंने एक बहुत ही छोटी सी संक्षिप्त जानकारी आपको मैंने दी। आज हम क्या कर रहे हैं, इस वीडियो के साथ में हम स्टार्ट कर रहे हैं वो सारे एट एलिमेंट्स को डिस्क्राइब करेंगे, उनके बारे में पूरी तरह से गहराई से पढ़ेंगे कि वो क्या है। जैसे verb है, नाउन है, प्रोनाउन है, एडजेक्टिव है, एडवर्ब्स है, इंटरजेक्शन है, डिटरमाइन है, जो भी है, प्रीपोजिशन है, ये सारे हम इसमें हम पढ़ेंगे। तो आज हम स्टार्ट कर रहे हैं verb, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है हमारे आज का। Verb, what is verb, क्या है verb? Verb यानी कि क्रिया। हिंदी में इसे क्या बोलते हैं? हिंदी में इसे बोलते हैं क्रिया, काम को करना, जो भी एक्शन हो रहा है। यानी कि एक दूसरी बात में हम ये कह सकते हैं action that is done by the doer, यानी कि subject. Action that is done by the subject, it is verb. यानी कि अगर हम डेफिनेशन की बात करें तो verb are the action words in a sentence. What is the verb? Verbs are the action words in a sentence. कि verb क्या है? कि verb वो एक्शन वर्ड्स हैं, वो काम जो करता है कौन? सब्जेक्ट करता है। That is done by the subject. क्या? That is done by the subject. ठीक है, सब्जेक्ट के द्वारा जो काम किया जाता है वही क्या होती है? Verb होती है। तो ठीक है, क्रिया जिसको हम हिंदी में बोलते हैं, काम को करना, जो भी काम हो रहा है वो verb होगी। अब बात हम करते हैं यहाँ पे कि ये जो verb है, ये verb कितने प्रकार की होती है, क्या-क्या होती है। अगर हम बात करें बेसिक रूप से, ठीक है, तो बेसिक फॉर्म्स ऑफ verb क्या होती हैं। आज अब हम बात कर रहे हैं बेसिक फॉर्म्स ऑफ verbs, कितनी फॉर्म्स होती हैं verb की, ठीक है। तो हमारे पास में क्या होती हैं, जैसे verb की फॉर्म्स होती हैं, जैसे हम फर्स्ट फॉर्म बोलते हैं, सेकंड फॉर्म बोलते हैं, थर्ड फॉर्म बोलते हैं, या verb की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी बोलते हैं। तो इस प्रकार से हमारी जो बेसिक फॉर्म्स होती हैं verb की, वो कौन सी होती हैं, verb कितने प्रकार की होती हैं, वो आज हम यहाँ पर करेंगे। ठीक है, बेसिक फॉर्म्स ऑफ verbs कितनी होती हैं? There are six बेसिक फॉर्म्स। Verb की जो है वो बेसिकली कितनी होती हैं? सिक्स बेसिक फॉर्म्स होती हैं, ये ध्यान रखना। अब आप कहोगे सर कोई तो हमें कहता है कि थ्री होती हैं, कोई बोलता है फोर होती हैं, कोई बोलता है फाइव होती हैं, ठीक है। पर हम यहाँ जो बात कर रहे हैं वो मैं आपको बता रहा हूं कि we have six basic forms. कौन कौन सी होती हैं, चलो स्टार्ट करते हैं उनको करना। नंबर वन, सबसे पहले बेसिक फॉर्म की बात करते हैं। इसे हम बेस फॉर्म भी कहते हैं। क्या कहते हैं? Base form, B A S E, base form, ठीक है। और ये बेस फॉर्म जो है इसको हम देखो इंग्लिश में हर फॉर्म के नाम होते हैं, इसे हम प्रेजेंट फॉर्म भी कहते हैं। बेस फॉर्म यानी कि जिसे हम प्रेजेंट फॉर्म भी कहते हैं, ये ध्यान रखना। जैसे एग्जाम्पल के लिए मैं बात करता हूं, मैंने कहा ईट। ईट जो है बेस फॉर्म होती है, इसे हम verb की फर्स्ट फॉर्म के नाम से भी जानते हैं। किस नाम से? Verb की फर्स्ट फॉर्म के नाम से। जैसे मैंने कहा प्ले, प्ले भी क्या है? Verb की फर्स्ट फॉर्म है, बेस फॉर्म है, और इंग्लिश में हम इसे कहते हैं प्रेजेंट फॉर्म। क्लियर है? तो verb की जो फर्स्ट फॉर्म होती है वो बेस फॉर्म होती है, प्रेजेंट फॉर्म होती है, ठीक है। उसके बाद में आती है नंबर टू, इसे हम बोलते हैं पास्ट फॉर्म। अब ये पास्ट फॉर्म कौन सी होती है? इसे verb की जो सेकंड फॉर्म होती है इसे हम बोलते हैं पास्ट फॉर्म। ध्यान रखिएगा, verb की सेकंड फॉर्म जो है उसे हम क्या कहते हैं? Past form. अगर आपके पास में कहीं पर भी आ जाए कि भाई पास्ट फॉर्म यूज कीजिए तो आप verb की सेकंड फॉर्म यूज करोगे। जैसे ईट की सेकंड फॉर्म क्या होती है? एट। ईट की सेकंड फॉर्म क्या होती है? एट। और या फिर प्ले की सेकंड फॉर्म प्लेड। देखिए कुछ फॉर्म्स ऐसी होती हैं जिसकी सेकंड और थर्ड एक जैसी ही होती हैं, जिसकी प्रेजेंट फॉर्म अलग होती है पर पास्ट फॉर्म और पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म अलग होती है। थर्ड हमारे पास में कौन सी फॉर्म आएगी? देखिए फर्स्ट फॉर्म बेस फॉर्म बोलते हैं या इसे प्रेजेंट फॉर्म भी कहते हैं। सेकंड फॉर्म को हम पास्ट फॉर्म बोलते हैं जिसे verb की सेकंड फॉर्म कहा जाता है। थर्ड आता है हमारे पास में पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म, इसे क्या बोलते हैं? पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म कहा जाता है। थर्ड फॉर्म यानी कि verb की जो थर्ड फॉर्म होती है इसे हम पास्ट पार्टिसिपल कहते हैं। ध्यान रखिएगा verb की फॉर्म्स होती हैं जिसे हम करते हैं verb की फर्स्ट फॉर्म, verb की सेकंड फॉर्म, verb की थर्ड फॉर्म, verb की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी। ये सारी की सारी बेसिक फॉर्म्स होती हैं इसकी verb की। अब इनके नाम भी होते हैं। आमतौर पे क्या होता है कि हम लोग इन्हें जानते हैं कि verb की first form, second form, third form, पर एक्चुअली अगर कहीं आपके पास में कंपटीशन क्लास में लिखा हुआ जाए या आपकी एकेडमिक क्लास में कहीं पर लिखा हुआ जाए use the present form of the verb, तब आप इधर उधर देखते हो कि अरे यार ये प्रेजेंट फॉर्म कौन सी होती है। कई बार लिखा हुआ आता है use past form of the verb, अब ये पास्ट फॉर्म कौन सी होती है। तो आज मैं आपको क्लियर कर रहा हूं प्रेजेंट फॉर्म यानी कि verb की फर्स्ट फॉर्म, कौन सी, verb की फर्स्ट फॉर्म, ठीक है। पास्ट फॉर्म verb की सेकंड फॉर्म, पास्ट पार्टिसिपल यानी कि verb की थर्ड फॉर्म, इसे हम बोलते हैं पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म, ठीक है। जैसे ईट की ईटन, ठीक है, प्ले की played, eat ate eaten, eaten जो है वो कौन सी है, थर्ड फॉर्म है। गो वेंट गोन, अगर हम कहें गो कौन सी है, बेस फॉर्म, सेकंड फॉर्म कौन सी हो गई, सॉरी वेंट, ये कौन सी पास्ट फॉर्म हो गई, पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म कौन सी हो गई, पास्ट पार्टिसिपल हो गई गोन। क्लियर है, ठीक है। तो उसके बाद में अब आप कहेंगे सर फोर्थ तो है verb की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी, पर इसके बाद में क्या करेंगे वो भी देखेंगे। पहले फोर्थ फॉर्म देख लेते हैं। फोर्थ जो है वो कौन सी होती है, इसे बोलते हैं प्रेजेंट पार्टिसिपल। इसे क्या बोलते हैं, प्रेजेंट पार्टिसिपल फॉर्म कहा जाता है। कौन सी, verb की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी। जो verb की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी होती है इसे प्रेजेंट पार्टिसिपल कहा जाता है। जैसे ईट की क्या हो जाएगी, ईटिंग, प्ले की क्या हो जाएगी, प्लेइंग, गो की क्या हो जाएगी, गोइंग, ठीक है। तो ये इनकी अलग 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 जो है वो फॉर्म्स होती हैं, ठीक है। उसके बाद में आता है point number five, basic form में फिफ्थ फॉर्म कौन सी होती है। अब आप कहेंगे सर फिफ्थ तो हमें पता ही नहीं है, पर यहां पर हम बात कर रहे हैं फिफ्थ फॉर्म की, और फिफ्थ होती है इन्फिनिटिव फॉर्म। सुना होगा नाम, इसे हम फिफ्थ फॉर्म में लेते हैं, इसे बोलते हैं इन्फिनिटिव फॉर्म, यानी कि जिसे आप ये कह सकते हैं टू इन्फिनिटिव। क्या बोलते हैं इसे, टू इन्फिनिटिव भी कहते हैं। जैसे प्ले की टू प्ले या टू ईट। अगर हमारे पास में टू के बाद में पहले क्या लगाया, टू लगाया, और उसके बाद में जो verb की प्रेजेंट फॉर्म यूज होती है after to, if we are using V one means present form just after to, that is called infinitive form. इसे इन्फिनिटिव फॉर्म कहते हैं। एग्जाम्पल के लिए मैं आपको बताता हूं, ठीक है। जैसे tell them not to play, tell them not to play. अब यहाँ पे हमारे पास में टेल तो वर्ब आ गई पहले से ही, ठीक है, पर यहाँ पे टू के बाद में वापस से verb की फर्स्ट फॉर्म यानी कि प्रेजेंट फॉर्म आई, तो ये जो है ये कहलाएगी टू इन्फिनेटिव फॉर्म। ठीक है, जैसे हमारे पास में कहें कि I want to meet him, I want to meet him. अब यहां पर देखिए क्या है, I want, want जो है वो verb की प्रेजेंट फॉर्म हो गई, फिर टू के बाद में वापस से verb आ रही है, आ रही है ना, तो टू के बाद में जो verb use हो रही है इसे बोलते हैं टू इन्फिनेटिव फॉर्म। तो I think you understood it very well. उसके बाद में पॉइंट नंबर सिक्स, अब हम बात कर रहे हैं पॉइंट नंबर सिक्स की। पॉइंट नंबर सिक्स जो होता है इसे हम कहते हैं जीरेंड। कौन सी फॉर्म होती है? जीरेंड फॉर्म। अब ये जीरेंड फॉर्म भी क्या होती है? ये verb की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी होती है। अब आप कहोगे कि सर प्रेजेंट पार्टिसिपल जो है वो भी verb की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी है, जीरेंड भी verb की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी है, तो what is difference between them? तो ध्यान रखें, जीरेंड हमेशा वर्ड की, सेंटेंस की बिगिन में लगता है, शुरुआत में लगता है। In the beginning of the sentence we use gerund. कहाँ यूज करते हैं? बिगनिंग के अंदर। जैसे एक आपने सुना होगा smoking is injurious to health, या हम कहें swimming is the best exercise, swimming is the best exercise. तो यहां देखिए स्विमिंग verb की फर्स्ट फॉर्म में क्या यूज किया मैंने? आईएनजी। स्विमिंग, स्विमिंग में मैंने क्या यूज किया? verb की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी यूज किया। तो ये बिल्कुल बिगिन में लग रहा है, सेंटेंस की स्टार्टिंग में लग रहा है। तो जब सेंटेंस की स्टार्टिंग में verb की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लगता है तो उसे जीरेंड कहा जाता है, वो प्रेजेंट पार्टिसिपल फॉर्म नहीं होती। तो I hope आज आपने इस वीडियो में ये समझा होगा कि verb की कौन-कौन सी फॉर्म होती है। इसके अलावा अब हम नेक्स्ट जो वीडियो है उसमें हम करेंगे इसकी कुछ अन्य फॉर्म्स को और अन्य verb को। ये देखिए, ये तो है बेसिक फॉर्म्स, ये जितनी भी आज हमने की है इस वीडियो में ये है बेसिक फॉर्म्स।
verb की, ठीक है, और उनके क्या-क्या नाम हैं। अब इसके बाद में नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम ऑक्सिलरीज के बारे में करेंगे, यानी कि जिसे हेल्पिंग verb बोलते हैं, और डिफरेंट टाइप्स ऑफ वर्ब्स को भी हम कहेंगे, जैसे finite verb, non finite verb, action verb, linking verb, वो भी हम हमारे नेक्स्ट वीडियोज में करेंगे। Till then, goodbye, thank you and have a nice day. If you understood it very well, then I request you please subscribe my channel, like my channel and share it so that more people, more students can get knowledge through these videos. Till then, thank you.